नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम, जय Bageshwar dham sarkar. दोस्तों, हर मनुष्य पैसा कमाने के लिए बहुत मेहनत करता है, लेकिन उसको जितना पैसा मिलना चाहिए कितनी बार उसको उतना पैसा नहीं मिलता है। दोस्तों, उनके भाग्य में वो पैसा लिखा तो होता है, लेकिन किसी कारणवश वो पैसा उन तक नहीं पहुंचता है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको ज्योतिष शास्त्र के कुछ ऐसे उपाय बताएंगे जिससे कि धन लाभ की संभावना बहुत अधिक बढ़ जाती है। ये उपाय करना बहुत ही आसान है। ये उपाय करके आप अपने सोए हुए भाग्य को और अपने सपनों को साकार कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों हमारे चैनल का उद्देश्य है कि सबका कल्याण हो, सबके सपने साकार हो, सबका भला हो। इसलिए हम आपको बहुत ही आसान उपाय बताते हैं। तो दोस्तों, आज हम आपको पांच उपाय बताने जा रहे हैं जो कि आपके बेहद ही काम आएंगे। आप इन पांचों उपायों को किसी कॉपी में या किसी नोटबुक में लिखकर रख लें, क्योंकि यह जानकारी आपके बाद में भी काम आएगी। पहला उपाय यह है कि यदि आपके घर में हमेशा पैसों की तंगी रहती हो, कितनी भी मेहनत करने के बाद आपके पास पैसे ना आते हो, तो आप मंगलवार के दिन एक नारियल लें और रोली लेकर उसमें चमेली का तेल मिलाकर उस पर स्वास्तिक बना लें। इसके बाद उस नारियल को हनुमान जी के चरणों में रख दें और इसके बाद आप हनुमान जी से प्रार्थना करिए कि हे हनुमान जी, आप मेरी धन संबंधी परेशानियों को समाप्त कर दें, मेरी गरीबी को दूर कर दें। और दोस्तों, ऐसी मान्यता है कि पांच मंगलवार ऐसा करने से धन संबंधी सभी परेशानियां, सभी दिक्कतें समाप्त हो जाती हैं और हनुमान जी की कृपा से आपके घर में धन रुकने लगता है। दोस्तों, दूसरा उपाय है कि शनिवार और मंगलवार के दिन पीपल के पेड़ में दूध, पानी और गुड़ मिलाकर अर्पित करना है। दोस्तों, इससे ग्रहों की अनुकूलता के साथ ही पितरों और देवताओं की कृपा भी प्राप्त होती है। और जिन भी कारणों से धन घर में ना रुक रहा हो, धन की समस्या आ रही हो, वो सभी समस्याएं समाप्त हो जाती हैं और जीवन में प्रगति का मार्ग खुलता है। दोस्तों, ब्रह्म पुराण में तो ऐसा बताया गया है कि जो व्यक्ति नियमित रूप से इस उपाय को करता है उसकी सभी बाधाएं दूर होती हैं और उसका शनि ग्रह भी शांत हो जाता है। दोस्तों, तीसरा उपाय है कि हर सुबह स्नान करने के पश्चात तुलसी में जल अवश्य दें। जल देने के पश्चात तुलसी की जड़ से थोड़ी सी मिट्टी लेकर तिलक अवश्य लगाना चाहिए, यानी कि जल देने के पश्चात थोड़ी सी मिट्टी लेकर अपने माथे पर जरूर लगानी चाहिए, क्योंकि शास्त्रों के अनुसार इससे पाप का नाश होता है, यानी कि हमारे पाप खत्म हो जाते हैं और साथ ही साथ लक्ष्मी जी की कृपा भी बनी रहती है। इस प्रकार तुलसी जी की पूजा करने वाला व्यक्ति भगवान विष्णु का भी प्रिय हो जाता है।
जिससे उसके जीवन पर कभी भी किसी भी ग्रह का दुष्प्रभाव नहीं पड़ता है और साथ ही साथ उस पर माँ लक्ष्मी की भी अपार कृपा बनी रहती है, जिससे कि उसका घर धन धान्य से भरपूर रहता है। उसके घर में कभी भी धन की हानि नहीं होती है। और दोस्तों, चौथा उपाय है, यदि हमेशा ही आपको व्यापार में हानि हो रही है या आपके घर में पैसा नहीं रुक रहा है, पैसे की कमी है, गरीबी है, तो दोस्तों ये खास उपाय आपके लिए ही है। इसके लिए किसी भी गुरुवार को नारियल लें और उसे सवा मीटर पीले रंग के वस्त्र में लपेट दें। इसके बाद सवा पाव लड्डू लेकर और एक जोड़ा जनेऊ लेकर भगवान विष्णु जी के चरणों में अर्पित कर दें और मन ही मन आपको भगवान विष्णु जी से प्रार्थना करनी है कि हे भगवान, आप मेरी गरीबी को समाप्त कर दें और माँ लक्ष्मी जी की मुझ पर अपार कृपा हो जाए। और साथ ही साथ आपको ये भी कहना है कि हे लक्ष्मी नारायण, मेरा जो आपके प्रति प्रेम है वो हमेशा आपके चरणों में इसी प्रकार बना रहे। मान्यता है कि सात गुरुवार ऐसा करने से श्री हरि विष्णु जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है, जिससे कि आपको धन लाभ होता है और आपकी जितनी भी समस्या होती है वो सभी समाप्त हो जाती हैं और आपका घर धन धान्य से भर जाता है। तो आप इस उपाय को जरूर कीजिए। दोस्तों, पांचवा उपाय है कि प्रतिदिन गाय, कुत्ते और कौवे को रोटी अवश्य खिलाएं। शनिवार के दिन काले कुत्ते को सरसों के तेल से चुपड़ी हुई रोटी जरूर खिलाएं। दोस्तों, आप विश्वास कीजिए कि इन छोटे-छोटे उपायों से आपको इतना अधिक लाभ मिलेगा कि आपके घर में कभी भी गरीबी नहीं आएगी और आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। क्योंकि दोस्तों, ये तीन जीव ऐसे हैं, गाय, कुत्ता और कौवा, जिनकी सेवा करने से माँ लक्ष्मी अत्यंत प्रसन्न होती हैं। तो यानी कि कौवे को, गाय को और कुत्ते को यदि आप रोटी खिलाते हैं तो इससे माँ लक्ष्मी बेहद ही प्रसन्न होती हैं और आपको उनकी असीम कृपा प्राप्त होगी। तो दोस्तों, आप इन उपायों को अवश्य कीजिए, ये धन प्राप्ति के अचूक उपाय हैं। तो दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हमारे साथ अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम, जय Bageshwar dham.